जारखंड के गुमला जिले के भर्नो परखंड से सरकार के योजना भरे दावों का मूच शिडाती एक तस्वीर सामने आई है जहां एक 80 साल की व्रद्ध महिला सोमारी मांजी कड़ी मेहनत कर अपना जीवन यापन कर रही है लेकिन उस तक सरकार की किसी भी योजना का लाब नहीं पहुच रहा है पतारे के भर्नो प्रखंड छेत्र के बड़ा एक महुला नेवासी ब्रद्ध महिला सोमारी मांजी 80 वर्ष सरीर से ठक चुकी है लेकिन होसला बुलंद है घर घर घूम कर बास का सामान बनाती है और बेचती है और उसी पैसे से अपना जीवन यापन करती है बुजर्ग का राशनकार नहीं है ब्रद्ध पैंशन भी नहीं मिलती है सरकार योजनाओं का भी लाब रद महिलाओं को नहीं मिलता है एक तरफ सरकार बड़े बड़े दावे करती है कि ब्रदाओं के लिए अनिक योजनाओं चलाए जा रही है लेकिन इन योजनाओं का लाब उन तक नहीं पहुँच पाता है ब्रदा की तस्वीर सरकार के उन दावों को मूझ चिड़ाती नजर आती है बरहाल सरकार लाख दावे कर ले लेकिन ब्रद महिला की यह तस्वीर दर्द बया कर रही है प्रातादर्बन ड्यूज के लिए गुमला से अजीज सौनिक रेपोर्ट